बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे तमाम पेंशनर्स को मेरा सलाम। pension के हवाले से लेटेस्ट क्या हो रहा है, अगला साल चढ़ने वाला है, इसमें pension की क्या तरतीब बनेगी, कितना इंक्रीज़ होगा, EOBI में क्या हो रहा है, इस सब पे बात करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करें। खुदा वन ताला से ये दुआ है कि आपकी तमाम दीनी व दुनियावी मुश्किलात और परेशानियों को दूर करे, आजमाइशों को ख़त्म करे, वहाँ से रिज़्क दे जहाँ से गुमान है और वहाँ से भी जहाँ से गुमान नहीं है। हमारी पकड़ ना करे, हमें अपने उन बंदों में शामिल फरमाए जिन पे उसने रहम फरमाया। इस दुआ के साथ एक छोटा सा जिक्र आपको सुनाते हैं सिचुएशन पे, हालात पे, चाहे वो EOBI के चेयरमैन हो चाहे इस मुल्क के बादशाह, मुतलिकुल अनान हुक्मरानों के लिए एक छोटा सा किस्सा, फिर बात करेंगे pension. किसी मुल्क में एक बादशाह रहता था और वो बादशाह जो था वो अचानक मर गया। उसने अपना कोई जानशीन मुकर्रर नहीं किया था, तो जितने भी नीचे काम करने वाले उसके वज़ीर थे बड़े परेशान हुए और ये तय करने लगे कि नया बादशाह किसको बनाया जाए। पुराना दौर था, महल के इर्द गिर्द और किले के इर्द गिर्द दीवार हुआ करती थी। वज़ीरों ने मिलकर फैसला ये किया कि इस फसील से जो शहर की है, जो मेन दीवार है, इसका जो मेन गेट है, वहाँ चलते हैं। सुबह सुबह जो शख्स दाखिल होगा उसको हम अपना, अ, बादशाह बना लेंगे। ये तय होने के बाद तमाम वुज़रा सुबह सुबह मेन सदर दरवाजे के पास जमा हो गए। एक मोची जो किसी काम से बाहर गया हुआ था वो सुबह सुबह जब वापस आया तो उसको उन्होंने पकड़ लिया और वज़ीर कहने लगे कि आज से तुम हमारे बादशाह हो। वो बड़ा हैरान हुआ, उसने अपना सामान अपने बगल के नीचे दबाया और उनके साथ चल पड़ा। वो लाए उसको और ला के उन्होंने उसको वजारत की कुर्सी पे बिठा दिया। काफ़ी अरसा वो वज़-, बादशाह रहा और फिर अचानक दूसरे मुल्क के बादशाह को जब ये पता लगा कि एक मोची बादशाहत कर रहा है तो उसने हमला कर दिया। वुज़रा दौड़ते हुए बादशाह के पास आए और कहने लगे कि बादशाह सलामत, मुखालिफ मुल्क के बादशाह ने हम पे हमला कर दिया और उसकी फौजें बहुत तेज़ी के साथ बढ़ रही हैं। बादशाह ने कहा घबराना नहीं है, बेहतरीन होगा।
और अरसा गुजरा, उन्होंने कहा, बादशाह सलामत, वो महल के बैरूनी दरवाजे के बाहर खड़ी हैं। बादशाह ने कहा, घबराना नहीं, बेहतर होगा। वुज़रा आपस में ये चुमगोइयाँ करने लगे कि बादशाह तो बहुत ज़हीन लगता है। फिर एक दिन उन्होंने इतला दी, बादशाह सलामत, महल के दरवाजे तोड़ रही है मुखालिफ आर्मी। बादशाह ने कहा अच्छा क्या वो अंदर आ जाएंगे? उन्होंने कहा, जी अंदर आ जाएंगे और आपको पकड़ लेंगे। उसने अपनी जूतियाँ उठाई, बगल में लगाई और कहने लगा, मैं तो मोची था, मेरा तो काम जो है वो मेरा हुनर जो है वो तो कभी नहीं मरेगा, मैं जाके कहीं और कर लूँगा, तुम जानो तुम्हारा मुल्क जाने। ऐसा ही कोई EOBI के इदारों के साथ, ऐसा ही कोई मुल्कों के साथ होता है और समझ नहीं आती। हम इतना पढ़ लिख के भी उस अनपढ़ एमएनए के पास जाते हैं कि वो हमें नौकरी लगवा दे। स्कूल के हेडमास्टर से लेके इलाके के थानेदार तक सब उस एमएनए एमपीए के मोहताज होते हैं। वो जो सबसे आखिरी सीट पे बैठता था, ये जिसकी तालीम भी मैट्रिक नहीं है, वो हमारी किस्मतों के फैसले करता है। अजीब हिसाब है इस मुल्क के अंदर। पिछले दिनों मुझे कॉल आई स्कूल से कि आपके बच्चे की फ़ीस जमा नहीं हुई। मैंने उस अकाउंटेंट से पूछा, क्या तुम्हें तनख्वाह मिली है? उसने कहा नहीं। मैंने कहा जब तनख्वाह देने की बात आती है तो तीस दिन बाद दी जाती है और जब फीस लेने की बात आती है तो एडवांस ली जाती है। मेरा वो बच्चा जो भी पढ़ा ही नहीं है, पता नहीं उसने इस महीने स्कूल जाना है कि नहीं जाना। ये आपका जो ओमनी क्रोम के पता नहीं कौन सा नया वायरस आया, स्कूल बंद करवा दे तो मैं फ़ीस दे दूँ, और अगर आपके तीस दिन पूरे ना हुए तो आपके तो पैसे काट लिए जाएंगे। ये कोई खुदाई निज़ाम नहीं है, ये हमारा अपना बनाया हुआ निज़ाम है। पिछले दिनों बैंक जाने का इत्तेफाक हुआ तो उन्होंने बाहर लाइन में खड़ा कर दिया कि अंदर रश है, कोरोना की वजह से आप अंदर नहीं जा सकते। मैं बड़ा हंसा। मैंने बाहर खड़े लोगों और सिक्योरिटी गार्ड से कहा, इस बैंक के अंदर मेरे पैसे पड़े हुए और मैं ही बाहर खड़ा उनके लिए इंतज़ार कर रहा हूँ, और वो लोग जो मेरे पैसे की देखभाल कर रहे हैं, वो लोग जो लॉकर्स पे बैठे हुए हैं वो अंदर एसी लगा के कोट पहन के बैठे हुए हैं, और वो शख्स जिनका लाखों करोड़ों रुपया वो बाहर लाइन में इंतज़ार कर रहे हैं कि उनको अंदर जाने की इजाज़त मिले। निज़ाम चेक करें ज़रा। किसी मुल्क में अगर आप आड़त की दुकान पे चले जाए और आप कहें पाँच किलो चीनी लेनी है, तो वो अगर फ़र्ज़ करें कहेगा आपको डेढ़ सौ रुपया, और आप उसे कहें दस किलो चीनी लेनी है तो वो कहेगा एक सौ चालीस दे दे। आप कहेंगे एक मन लेनी है तो कहेगा एक सौ पैंतीस दे दे। इस मुल्क का निज़ाम ऐसा है, आप बिजली पहली दफ़ा यूज़ करें तो बारह यूनिट, फिर करें तो चौदह और ज़्यादा करें तो सत्रह यूनिट। यानी कि जितनी ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे उतना ज़्यादा आपको डिस्करेज किया जाएगा। हमने तो नहीं कहा कि इस मुल्क के अंदर बिजली ना बनाओ, जो इनकरेज करने के बजाय आप डिस्करेज कर रहे हो। यही हाल सीएनजी स्टेशंस का है। पहले करोड़ों रुपए की सीएनजी स्टेशन लगवाए गए और अब गैस ना होने की वजह से उनको बंद कर दिया जाता है। तो इसमें उन करोड़पति मालकान की गलती क्या है, ये कोई बताने वाला नहीं है। यही हिसाब pension के साथ हो रहा है। शकील साहब ने एक्चुअरी के लिए टेंडर भी दे दिए कि इन्वेस्टमेंट प्रपोजल दे दें, लेकिन उसके बाद क्या हुआ ना आपको पता है ना मुझे पता है। वाहिद EOBI की वेबसाइट है हुकूमती, जो कभी अपडेट ही नहीं हुई, पता नहीं कितने सालों से उसकी अपडेशन पेंडिंग है। लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज़ और ह्यूमन रिसोर्स से कि अभी तक EOBI पे कभी कोई चीज़ क्यों नहीं लगी, उसकी वो साल पुरानी न्यूज़ ही क्यों चल रही है। लेकिन वो कहते हैं पंजाबी में अकल नहीं ते मौजा ही मौजा। हम EOBI के पेंशनर्स के बिहाफ पे सिर्फ ये अपील कर रहे हैं कि खुदारा हमारी पेंशन्स में इजाफा किया जाए और महंगाई जिस शरह से बढ़ी है उस शरह से उसमें इजाफा किया जाए, ताकि हम भी माशरे में ख़ुद को अच्छा इंसान साबित कर सकें। इमाम अली ने फरमाया था, हुकूमत जुल्म के साथ तो रह सकती है, सॉरी फरमाया था हुकूमत कुफ्र के साथ तो रह सकती है, जुल्म के साथ नहीं। और कुफ्र के माशरे में इस्लामी कवानीन बड़े अच्छे से राइज है। यूरोप में रहने वाले ओवरसीज़ बेहतर जानते हैं, मैं क्या बताऊँ। शुक्रिया।